गुरु की साजी निवाजी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. सतगुरु निरंकार दातार का हम सब शुक्राना करते हैं। इन्हीं की अपार कृपा से हमारी ये जीवन की यात्रा आनंद में बीत रही है। सतगुरु दातार के चरणों में यही अरदास करते हैं हम सब कि सच्चे पातशाह इसी तरह आप जी अपने चरणों से जोड़कर रखना और इसी तरह अपना मेहर भरा हाथ, अपनी मेहर भरी नज़र हम सब पर बनाए रखना। साध संगत जी, आज दासी विचार रूप में आप जी के चरणों में जो आशीर्वाद लेने जा रही है, साध संगत जी, इन विचारों द्वारा हमें यही समझाया गया है कि इंसान किसी भी काम के लिए दूसरों पर निर्भर ना रहकर जब स्वयं काम करने की सोच लेता है तो अवश्य ही वो काम पूरा हो जाता है, अवश्य ही उस काम में उसे सफलता मिलती है। कहते हैं एक चिड़िया ने अपने बच्चों के साथ खेत में एक बहुत ही सुंदर घोंसला बनाया हुआ था। जब खेत में फसल अच्छी तरह से पक गई, जब किसान उस खेत में आया और बोला, कल पड़ोसियों को बुलाकर फसल काटने के लिए कहूँगा। चिड़िया के बच्चों ने जब यह बात सुनी तो वह पूरी तरह से डरकर सहम गए। चिड़िया बोली अपने बच्चों से कि तुम बिल्कुल भी मत घबराओ, हम पूरी तरह से सुरक्षित हैं। किसान कल फसल काटने नहीं आएगा। अगले दिन किसान पड़ोसियों के ना पहुंचने पर यह कहते हुए चला गया कि अगले दिन मैं अपने रिश्तेदारों को लेकर खेत में आऊँगा और फसल काटेंगे, हम सब मिलकर फसल काटेंगे। चिड़िया के बच्चे फिर से डर गए, लेकिन चिड़िया बोली अपने बच्चों से कि तुम बिल्कुल भी मत डरो, कल भी किसान फसल काटने नहीं आएगा। अगले दिन किसान जब खेत में पहुंचा तो उसने देखा कि कोई भी रिश्तेदार खेत में नहीं पहुंचा था। तब किसान ने कहा, हमें अब पड़ोसियों और रिश्तेदारों के भरोसे नहीं रहना चाहिए, कल मैं स्वयं आकर फसल काटूंगा। यह बात सुनकर यह बात कहकर वह किसान तो चला गया। चिड़िया के बच्चे आपस में बातें करने लगे कि हम सुरक्षित हैं, यह तो इसका रोज का ही काम है। तब चिड़िया ने अपने बच्चों से कहा, नहीं, हम अब बिल्कुल भी सुरक्षित नहीं हैं, क्योंकि अब स्वयं किसान ने यह बात सोची है कि वह स्वयं ही फसल काटने आएगा। अब किसान किसी पर भी निर्भर नहीं है। और जब इंसान स्वयं यह बात निश्चित करता है, फिक्स करता है, निर्धारित करता है, तो अवश्य ही वह उस काम को पूरा करता है। इसलिए हमको हमारे इसलिए हमें अब हमारे घर के लिए जल्दी ही दूसरी जगह खोजनी होगी। हाँ संगत जी, ये कहानी हमें यही सिखा रही है कि जब इंसान स्वयं ही किसी काम को करने की सोचता है तो उसे अवश्य ही सफलता मिलती है। इसी तरह जब ब्रह्म ज्ञान के बारे में इंसान सोच लेता है कि मैंने ब्रह्म ज्ञान सतगुरु के चरणों में आकर प्राप्त करना है, इस निरंकार को जानना है, इस परमपिता परमात्मा को देखना है, जब वो मन में ऐसी जिज्ञासा लाता है तो वह अवश्य ही इस ब्रह्म ज्ञान को प्राप्त कर लेता है। फिर जब उसके मन में ऐसी जिज्ञासा जागती है कि मैंने ब्रह्म ज्ञान प्राप्त करना है, तो फिर वह सतगुरु के बताए अनुसार चलता है। जिस तरह फिर सतगुरु ब्रह्म ज्ञान देने के बाद हमें समझाते हैं कि हमने ये तीन काम भी करने हैं, सेवा, सिमरन, सत्संग। तो जो जिज्ञासु होता है, जो जिज्ञासा लेकर सतगुरु के चरणों में आता है, वह फिर पूरी तरह से ज्ञान के अनुसार कर्म करने लग जाता है। फिर वह सेवा, सिमरन, सत्संग में तल्लीन हो जाता है, तो वह अपनी मंजिल को प्राप्त कर लेता है। मानव जीवन का लक्ष्य इस परमपिता परमात्मा को पाना है। फिर वह इस परमपिता परमात्मा को पा लेता है और अपनी मंजिल तक वो पहुंच जाता है। हमारे मन में ऐसे ही भाव होने चाहिए। अगर हम भक्ति के ऊंचाइयों पर, भक्ति की ऊंचाइयों को प्राप्त करने चाहते हैं तो हम सतगुरु के बताए अनुसार तो चले ही, लेकिन अपने मन में पूरी तरह से यह जिज्ञासा बना लें कि हमने इस परमपिता परमात्मा को जानना है। जब तक जिज्ञासा नहीं होगी तब तक इस परमपिता परमात्मा को नहीं जाना जा सकता है। वक्त के सतगुरु सारे ही संसार के लिए आए हुए हैं और सभी को आवाज़ देकर ये पैगाम दे रहे हैं, ये बात बता रहे हैं कि आ जाओ दुनिया वालों, जीवन को सफल बना लो, मौका मिले ना बार बार, क्योंकि यह चौरासी लाख योनियों के बाद ही मनुष्य जन्म मिलता है। इसलिए सतगुरु बार बार इंसान को चेतावनी दे रहे हैं, इंसान को अलर्ट कर रहे हैं, इंसान को जगा रहे हैं। जो जाग गए हैं उन्होंने अपना जीवन सुखी कर लिया है, अपना लोक सुखी परलोक सुहेला कर लिया है। जो सतगुरु के बताए अनुसार कर्म कर रहे हैं, ज्ञान कर्म में ढाल रहे हैं, तो उनका जीवन सुंदरता है, सुंदर है, उनके जीवन की शोभा है। साध संगत जी कहते हैं, जिस तरह एक बीज को अगर शुरू से ही भरपूर पानी, अच्छी खाद और सूरज की रोशनी मिले तो सही समय आने पर वह बीज पनपता तो है ही, साथ ही साथ एक स्वस्थ पौधा भी बनता है। इसके विपरीत कभी-कभी ये सब चीज़ें मिलने के बाद भी बीज पनप नहीं पाता, तो इसमें इसमें खाद, पानी, हवा, धूप आदि का तो कोई दोष नहीं। वैज्ञानिक भाषा में कहें तो हवा, धूप आदि ने तो सब बीजों को एक जैसा पोषण दिया, लेकिन बीज ने अपनी शारीरिक बाधाओं के कारण उस पोषण को अंदर नहीं आने दिया, जिसके जिससे उसकी जीवन शक्ति कम हो गई। ठीक उसी प्रकार मनुष्य भी अपनी सोच की संकीर्णता के कारण अच्छे विचार और समझ को अपने अंदर नहीं आने देता। हाँ संगत जी, कहते हैं कि एक महात्मा अपने विचारों द्वारा बता रहे थे, कहते हैं कुछ महीने पहले दास ट्रेन से सफ़र कर रहा था, साथ में एक महात्मा भी थे। सामने की सीट पर एक नौजवान और उनके पास में एक दंपत्ति बैठे थे। कुछ समय बाद जब चाय वाले भैया आए तो उस नौजवान ने चाय ली और पचास रुपए का नोट दिया। उधर चाय वाले ने दो बीस बीस के नोट उस नौजवान को दे दिए। जब नौजवान ने नोटों को देखा तो उसमें से एक नोट फटा हुआ था। नौजवान ने एकदम से गुस्से में चाय वाले को बोला, ये फटा हुआ नोट किसी और को देना, मुझे नहीं चाहिए। सामने से जवाब आया, भैया मेरे पास और खुले पैसे नहीं हैं, अभी आप यही यही रख लो, मैं थोड़ी देर में आऊँगा तो ये नोट बदल दूंगा। इस पर उस नौजवान ने कहा, मैं तुम पर कैसे भरोसा कर लूं, मुझे अभी दूसरा नोट चाहिए। देखते ही देखते उनके बीच बहस होने लगी। दास भी ये सब देख ही रहा था कि अचानक साथ बैठे महात्मा ने उन चाय वाले भैया को बोला, जरा नोट मुझे दिखाना। उस महात्मा ने वो नोट देखा और अपने परस में से एक साफ नोट निकालकर उस चाय वाले को दे दिया, जिससे कि वो बहस और लड़ाई एकदम से शांत हो जाए। सामने बैठे नौजवान के चेहरे पर शर्मिंदगी के भाव थे और चाय वाले भैया के चेहरे पर संतुष्टि के भाव थे। दास ने सफर के बाद जब उस महात्मा से पूछा कि आपने उस नौजवान को समझाने की कोशिश क्यों नहीं की, तो सामने से उत्तर आया कि मैं अगर वहाँ कुछ बोलता तो शायद बात बढ़ जाती, क्योंकि सामने वाला सुनने को तैयार नहीं था। इसकी बजाय अगर एक फटा हुआ नोट अपने पास रखने से कोई लड़ाई खत्म होती है तो मैं ऐसे कई नोट भी रखने के लिए तैयार हूँ। दास को यही ध्यान आ रहा था कि सतगुरु की कृपा से संतों की सोच को गुरमत द्वारा जो पोषण मिलता है वो सत्कर्म रूपी फूल और पत्तों के रूप में संसार के सामने आता है। आज शारीरिक पोषण की जितनी जरूरत है उतनी ही जरूरत आत्मिक पोषण की भी है, जो सिर्फ और सिर्फ सतगुरु की शरण में आकर सेवा, सत्संग और सिमरन करने से मिलता है। आओ दातार के चरणों में आए और गुरमत की इस खुराक को प्राप्त करें और जो भी संतों महापुरुषों के वचन आते हैं उन पर हम अमल करते हुए अपना लोक सुखी परलोक सुहेला करें। सतगुरु माता जी हम सबको सद्बुद्धि देना, सद्विचार देना, सदमार्ग देना। हम आप जी के बताए रास्ते पर चलते रहें। जो भी हमें शिक्षाएं आप जी के द्वारा संतों महात्माओं के द्वारा मिलती हैं, हम इन शिक्षाओं को अपने जीवन में धारण करते हुए अपना जीवन सुंदर बनाएं। सबसे पहले हम सत्संग को पहल दें। प्रथम भक्ति संतन कर संगा, सबसे पहली भक्ति की सीढ़ी सत्संग है। जब सत्संग में आएंगे, संतों महापुरुषों के वचन सुनेंगे और फिर हम हमारे मन को मजबूती मिलेगी और सिमरन करने का भी बल मिलेगा और सेवा भी होगी। ये तीनों काम तभी हो सकते हैं जब हम सत्संग को पहल देंगे। हमने सत्संग में समय से आना है और पूरा सत्संग सुनना है। पता नहीं किस महात्मा का कौन सा वचन हमारे जीवन को सफल बना देता है। इसलिए सतगुरु हमें समझाते हैं कि हमने समय पर सत्संग में आना है और सत्संग की समाप्ति के बाद हमने सीधे अपने घर जाना है और कोई भी दुनियावी बातें नहीं करनी है। सत्संग से जो हमें हीरे मोती अमलीक वचन मिले हैं, इनको हमने अपनी झोली में समेटकर अपने घर लेकर जाना है। इन वचनों पर अमल कमाना है और हमने मर्यादा पूर्वक बैठकर अनुशासन के साथ सत्संग सुनना है। सत्संग सुनते समय हमने एक मन एक चित होकर सत्संग सुनना है। सत्संग के समय समय हमने इधर उधर की बातें नहीं करनी, इधर उधर नहीं देखना। हमारा जो ध्यान है वो संतों के वचनों की तरफ रहे। हम इनको सुने और सतगुरु की जो भी हमारे हमें गाइडलाइंस मिल रही है उसको हम पूरी तरह से अपने जीवन में फॉलो करें। साध संगत जी, विचार करते हुए बहुत सी गलतियां हुई होंगी, उन गलतियों के लिए आप जी क्षमा कर देना, आगे के लिए सुमत बख्शना। साध संगत जी प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.